नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे चैनल सक्षित पटल पर, आशा है आप सभी अच्छे होंगे, रै डॉक्टर सुनीता मिश्रा, वीडियो को पूरी ज़रूर देखेगा राम की श्री है सीता जी, जब हम श्री राम कहते हैं तो उसमें श्री सब्द सीता जी के लियले आता है वस्तुता सीता राम की शक्ति और सोहा है पुत्री, पुतरवधू, पत्नी और मा के रूप में उनका आधर शसरूप है भगवती सीता भगवान स्री राम चंदर जी की शक्ति और राम कथा की प्राण है यदि पिवैशाक शुक्ल पक्ष के नौमी तीथी को जान की जैनती मना जाती है किन्तु भारत के कुछ छेत्रों में फालगुन मास के कृष्ण पक्ष के अश्टिमी को सीता जैनती की रूप में भी मनाया जाता है यही निर्ड़े सिंदु में कल्पतरू नामक प्राचिन ग्रंथ का संदर्व देते हुए लिखा गया है कि फालगुन अश्टिमी के दिन स्री राम चंदर जी की धर्म पत्नी जनक नंदिनी स्री जान की प्रकट हुई थी इसलिए इस्तिथी को सीता अश्टिमी के नाम से जाना जाता है सीता जी का बिलक्षर प्रादुरुहा हुआ है बालमे की रामण का कथने की त्रेता युक में जब भगवान विश्नु श्री राम चंदर जी के रुप में महाराज जा अध्या में दश्रत के महल में उतिल हुए थे मानेता है कि एक दिन राजा जनक खेट जूत रहे थे, इसी समय किस्थान पर उनके हल की फाल रुखी, तो उनोंने देखा कि फाल के निकट गड़े में कन्या है, राजा जनक उस कन्या को अपनी पुत्री मान कर लालट पालन करने लगे, संस्कृत में हल की फाल को सीता कहते हैं, इसलिए जनक ने उसका नाम सीता रख दिया, बेदूप निशदों में सीता के विराट सुरूप का परिचे विस्तार से दिया गया है, रिगवेद में इस्तुति की गई है कि असुरों का नाश करने वाली सीते हम आपके चाड़ों की वंदना करते हैं, आप हमारा कल्याण करें, आसुरी शक्तियों के नाशे तू सीता जी से प्रार्थना करना सोता है, इस तथ्य का दियोतक है कि वे महाशक्ती हैं, सीत उपनिशन में सीता को ही मूल प्रकृती अर्थात आदिशक्ती माना गया है, इस उपनिशन में उनका परिचे देते हुए कहा गया है कि जिसके नेत्र के निमेश, उनमेश मात्र से ही संसार की स्रिष्ठी स्थीती संगहार आदि क्रियाएं होती हैं, स्री रामोतर तापनी उपनिशन में भी यही संदेश मिलता है, समस्त देधारियों की उत्पत्ती पालन तथा संगहार करने वाली आद्या शक्ती ही मूल प्रकृत्ती संग्यक्स्री सीता जी है, गोस्वामी तुलसिदाज स्री रामचरित मानस में इनहीं तत्यों को उजागर करते हैं, सीता जी को नमन करते हैं, संसार की उत्पत्ति पालन तथा संगहर करने वाली समस्तकलेशों को हरने वाली सब प्रकार से कल्याड करने वाली स्री रामचंद जी की प्रयत्मा सीता जी को में नमस्कार करता हूं स्रीष्ट कियो उत्पन करने कार ब्रह्मा जी का पालन करने का काम स्रीविष्टू जी का तथा संगहर करने का काम महाकाल यानि संकर जी का है परन्तु सीता जी में इन त्रिदों की शक्तियां समाहित हैं रामचंद के बाल कांड में सीता जी के उद्भव कारड़ी अध्या से अरड कांड तक इस्थित कारड़ी लंका कांड में संहर कारड़ी किसकिंदा कांड एवं सुन्दर कांड में क्लेश हारड़ी उत्तर कांड में सर्वश्रियसकरी रूप का दर्शन होता है भगवान स्री राम की तरह भगवती सीता भी शडैश्वर्य संयुकता है पद्मपुराण में सीता जी को जगनमाता और स्री राम को जगतपिता बताया गया है अद्भुत रामेड में सीता जी की विसिष्टता और उनके विराठ सुरूप का साक्षातकार होता है आध्यात्मरामैड का कहना है एक मात्र सत्य ही है कि स्रीराम की बहरूपडी माया को स्विकार कर विश्वरूप में भासित हो रहे हैं और सीता जी ही वह योग माया हैं महारामैड में सीता जी को ही समस्त्य शक्तियों का स्रोत घोशित किया गया है सीता जी का चरित्र आदर्श है और हमें सासद्य महिलाओं के लिए नारियों के लिए अनुकर ली है बिवास से पूरु महाशक्ती सो रूपा सीता महराज जनक की आग्यकाड़ी आदर्श पुत्री और बिवाहों परंत महराज दसरत की आदर्श बहु की रूप में सामने आती है रामचंद्र जी की साथ बिवा करने के बाद वह हर तरह से सच्ची सधर्मनी सावित होती है बनवास के कश्टों की परवाह किये बिना वे पती के साथ अपनी इक्षा से वनगमन करती हैं इतना ही नहीं वे हर कदम पर अपने पती का पूर निस्ठायम सही शुडता से साथ देती हैं बालमी की आश्रम में अपने पूत्रों लवक उसको अच्छे संसकार देकर उन्हें उनके वन्स के अनुयूप तेजस्वी बनाती हैं पूत्री, पूत्रबधु, पत्नी और मा के रुप में सर्वत्रों का आधर्श रूप ही सामने आता है संसार में आउतरित होने पर आधात्मिक आध्यशक्ति जिस कुशलता से अपने धर्मियम करतब्य का पालन करती हैं वह संपूर जगत के लिए प्रेड़ा दायक है रामचंद्री जी को जब सीता जी ने वर्माला पहनाई तो वहे बन गए स्री राम वस्तुता स्री राम की स्री सीता ही है इसलिए तो हम या तो सीता राम कहते हैं या फिर सिर्फ स्री राम सही मायनों में भगवान रामचंद्र की स्री रूपा शक्ती सीता ही है और उनका चरित्र अनंतकाल तक अनुकरड़ी है हर द्रिष्टी से रावण के करीब आते ही क्यों घास का तिनका उठा लेती थी मातासीता मातासीता का एक रोचक प्रसंग है जिसमें मातासीता के घास का तिनका उठाते ही रावण पीछे हड़ जाता था रावन जब सीता जी का हरण करके लंका ले गये तब माता सीता अशोक वाटिका में वटब्रिक्ष के नीचे बैठकर के वल प्रभू सीराम का इसमरड़ और चिंतन करती रहती थी रावन बार बार आ कर सीता जी को धंकाता था लेकिन सीता जी कुछ नहीं कहती थी रावण ने श्री राम का वेश रखकर सीता जी को भ्रहमित करने की कोशिस की रावण था खार का जब अपने वेश शैन कक्ष में पहुचा तब मंदोधरी ने पूछा आपने राम का वेश धरा था फिर क्या हुआ रावण ने का जब मैं राम का रूप लेकर सीता के शमक्ष गया तब सीता मुझे नजर ही नहीं आई रावण ने फिर कोशिस की लंका पती रावण हार का हमानने वाला था उसने फिर से माता सीता के करीवाने का प्रयास किया और माता सीता के पास जाकर बोला मैं तुमसे सीधा साधा संबाद करता हूँ और तुम कैसी नारी हो कि मेरे पास आते गहास का तिनका उठा कर उसे ही घुर-घुर कर देखने लगती हो क्या गहास का तिनका भगवान राम से भी जादा प्यारा है रावन के इस प्रश्न को सुनकर माता सीता की आखों से आशुकी धारा वह निकली आई जानते हैं क्या है इस तिनके का रहसे माता सिंता का बड़े आदर से जब ग्रह प्रवेश हुआ था नई-नई वहू बन कर आई थी और उस परंपरा का उस घास के तिनके का रहसे बहुत चुपा हुआ है नई वहू जब सस्वराल आती तो उसके हाथ में कुछ मीठा पकवान बनाने की परंपरा है सीता जी ने उस दिन अपने हाथों से खीर बनाई और राजा दसरत समय सभी रिशी मुनियों को खीर परोसी सीता जी ने जैसे ही खीर परोसना शुरू किया तभी जोर से खवा का जोका आया सभी ने अपने अपने पतल समहाली सीता जी जब तक कुछ समझ पाती तब तक राजा दसरत जी की खीर पर एक छोटा सा घास का तिनके का गिर आकर गिर पड़ा सीता जी ने उस तिनके को देख लिया लेकिन प्रशने था कि आखिर खीर में हाथ कौन डाले तब सीता जी ने दूर से ही उस तिनके को घुरू कर देख लिया तो वो तिनका राक का एच छोटा बिंदो बन कर रहे है सीता जी ने सोचा किसी ने नहीं देखा लेकिन दसरत जी असब देख रहे थे फिर राजा दसरत चुप रहे और अपने कक्ष में चल गए वहाँ सीता जी को बुलाया राजा दसरत ने सीता जी सिखा मैंने भूजन की समय तुम्हारा चमतकार देख लिया आप साक्षाद जगचन्नी का दूसरा रूप है लेकिन एक बात मेरी याद रखना आज उस तिनको को जिस नजर से देखा था उस नजर से आप अपने शत्र को कभी मत देखना इसलिए सीता जी के सामने जब रावड आता था तो वा उस घास के तिनके को उठा कर देखने लगती थी और रावड भैभीत हो जाता था और पीछे हड जाता था जै स्री नाम, जै जै सिरी नाम, जै सिया राम अगर आप शेक्षिक पटल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ ही बेल आइकन ट्रेस कर दें जिससे आने वाले वीडियो की नोटिसिकेशन मिलती रहें और वीडियो को अंतक जरूर दिखा करें वीडियो को लाइक करें, जादा जादा शेयर करें अपने बहमूले सुझाओ कोमेंट बॉक्स में अवश्य दें आपके सुझाओं का, बिचारों का हमें इंतजार रहता है वीडियो को जादा से जादा लोगों तक पहुचाएं अपने दोस्तों मिस्त्रों रिष्टेदारों में शेयर करें उनसे सब्सक्राइब करवाएं धन्यवाद, नमस्कार